Hello guys, good morning, welcome to banking English maniac. आज है 18 फरवरी और 18 फरवरी के the Hindu article में आप सबका स्वागत है। तो चलिए बिना किसी देरी के शुरू करते हैं। आज का पहला वर्ड है नेटल। नेटल मीन्स होता है चिढ़ाना। एनॉय, नार्क को बोलते हैं नेटल। जैसे कि पिक्चर में दिख रहा है, वो लड़का एक भोंपू लेकर अपने भाई को चिढ़ा रहा है। वो वो बार बार उसे बजाया जा रहा है उसके कान में। तो ये क्या है? नेटल। इसके सिनोनिम्स हैं एग्जास्परेट, इन्फ्यूरिएट। एग्जास्परेट होता है चिढ़ाना या उत्तेजित करना। जैसे I am exasperated by the noisy children, मैं नॉइसी चिल्ड्रन से बिल्कुल परेशान हो गया। वैक्स, वैक्स एक वर्ब है और वैक्सेसियस एक एडजेक्टिव है। जैसे कि क्या बोलते हैं, the vexatious behaviour of this person, जो इसका बिहेवियर है वो एक क्या है, वैक्सेसियस है। Everything about my brother vexed me, इस तरीके से हम वैक्स को यूज करेंगे। इसके और भी सिनोनिम्स हैं, जैसे रॉयल, ये जो छोटे छोटे होते हैं ये लर्न करना बड़ा आसान होता है, तो इनको लर्न भी करना चाहिए। Roil, R O I L, roil. Nag हो गया, N A G, nag. Stop nagging me, मुझे चिढ़ाना बंद करो। रैग हो गया, आर ए जी, रैग। इर्क हो गया, I R के, इर्क। एक और होता है fret, F R E T, fret. ठीक है, ये नेक्स्ट टाइम मैं यूज करूँगा, अगले बार जब वीडियो आएगी तो उसमें मैं ये इंक्लूड करूँगा, तो सुन लो एक बार। एक और होता है P U, P double E V E, मतलब चिढ़ाना। तो ये इतने सारे हैं, लेकिन ये छोटे छोटे हैं तो लर्न करना आसान है। अगला वर्ड है डेली। डेली मीन्स होता है व्यर्थ इधर उधर घूमना, मौज मस्ती करने को बोलते हैं डेली। जैसे कि इमेज में दिख रहा है, वो लड़की के साथ क्या कर रहा है, मौज मस्ती कर रहा है। तो इसको यूज कैसे करेंगे हम, don't dally do hurry up, देरी मत करो, इधर उधर मत घूमो, जल्दी करो। या फिर डोंट डेली और we will miss the train. ठीक है, इस तरीके से हम इसको यूज करेंगे। आ, इसका एक और मतलब होता है जो कि इमेज में दिख रहा है, क्या, टू प्ले आर्मरसली, फ्लर्ट को बोलते हैं डेली। इसलिए ककेट भी इसका एक और सिनोनिम हो जाएगा। ककेट की स्पेलिंग क्या है, C O Q U double E T E. इसका मतलब होता है मोहिनी, जो स्त्री किसी पुरुष को आकर्षित करती है अपनी अदाएं दिखाकर, वो होता है ककेट। ठीक है, तो ये भी याद रखना है, इसका ये भी एक सिनोनिम है। फिलेंडर को बोलते हैं, फिलेंडर भी एक इसका सिनोनिम है। फिलेंडर मीन्स होता है व्यभिचारी, व्यभिचारी। ठीक है, इसका एग्जांपल देखते हैं। He always dally with girls, वो हमेशा लड़कियों के साथ घूमते रहता है। अगला वर्ड है लैंगर। लैंगर मीन्स होता है थकान, टायर्ड, टायर्डनेस को बोलते हैं लैंगर। जैसे कि इमेज में दिख रहा है, इतनी सारी किताबें पढ़ के वो थक गई है।
एनवी, इनर्वेशन, ये सब इसके सिनोनिम है। लेथार्जी, फटीग, अपैथी, फ्रेलिटी, फ्रेलिटी मतलब कमजोरी, वीकनेस को बोलते हैं। Lassitude, listlessness, enervation, enervation means weakness को बोलते हैं इनर्वेशन। टॉर्पर हो गया, शायद परसों ही पढ़ा हमने। टॉर्पर मीन्स इनर्शिया, जड़ता को बोलते हैं टॉर्पर, जो एक बार बैठ गया तो बैठ ही गया, अब उठने का नाम ही नहीं ले रहा, तो ये हो गया। ठीक है, अब जैसे the sick person gradually falls into torpor, जो सिक पर्सन है वो धीरे धीरे क्या हो जाता है, शिथिलता की ओर होते, वो शिथिलता की ओर बढ़ता जाता है, तो ये हो गया टॉर्पर। और इसको लैंगर को हम यूज कैसे करेंगे, जैसे इमेज में दिख रहा है, ड्यू टू ह्यूज सिलेबस, उसके सामने इतना सारा सिलेबस है, सी फील लैंगरिंग, वो बिल्कुल थकान महसूस कर रही है। एग्जाम्पल लिखा है मैंने इसका, due to long illness pain and languor has greatly increase, उसकी जो लंबी बीमारी के कारण उसका दर्द और थकान बढ़ता ही चला गया। अगला वर्ड है पेन्योरी। पेन्योरी मीन्स होता है गरीबी, पॉवर्टी को बोलते हैं। जैसे कि इमेज में दिख रहा है छोटे बच्चे हैं, देखो इनको स्कूल जाना चाहिए था लेकिन नहीं जा पा रहे क्योंकि गरीब हैं वो लोग और खुद काम करते हैं, तो ये है पेन्योरी। पॉसिटी, डेफिशिएंसी, स्कारसिटी, ये सब इसके सिनोनिम हो गए। The family died in penury, जो परिवार है वो गरीबी में मर गया, ये इसका एग्जाम्पल हो गया। और गरीबी को और क्या क्या कहते हैं, आ, एक हो गया बैगरी, डेस्टिट्यूशन, इंडिजेंस, और क्या है पेनीलेसनेस। पेनीलेसनेस मतलब जिसके पास एक पेनीलेस मीन्स, पेनीलेसनेस मीन्स होता है जिसके पास एक सिक्का भी ना हो, पेनी मतलब सिक्का, लेसनेस मतलब जिसके पास एक सिक्का भी ना हो। प्राइवेशन हो गया और इम्पिक्यूनियस हो गया। इम्पिक्यूनियस स्पेलिंग, स्पेलिंग होती है I M P E C U N I O U S N E double S, impecunious. और क्या है इम्पावरिशमेंट हो गया। तो ठीक है, ये इतने वर्ड हैं। इंडिजेंस हो गया, I N D E I N D I G E N C E, indigence. तो ये हैं, इतने ही वर्ड हैं। बस आपको ये वर्ड सुनने ज़रूरी हैं, ज़रूरी नहीं है कि आपको ये लिखनी है ऑन द पेपर, कोई ज़रूरी नहीं है, बस आप सुनो। आप जितनी ज़्यादा वर्ड सुनोगे उतनी ज़्यादा vocabulary आपकी इंक्रीज होगी, बढ़ेगी, क्योंकि जितना कम वर्ड सुनोगे हर वर्ड आपको नया लगेगा। इसलिए मैं ये सारे वर्ड एक साथ बोल देता हूँ ताकि थोड़ा बहुत जितने माइंड में आते हैं मेरे उतने आपके माइंड में भी आ जाए। ठीक है, ये ज़रूरी होता है। vocabulary बढ़ाने का एक ही तरीका है कि आप जितने ज़्यादा वर्ड से गो थ्रू होंगे।
अगला वर्ड है विजिलेंट। विजिलेंट मीन्स होता है सतर्क, सावधान, वॉचफुल को बोलते हैं। जैसे कि जो फौजी है वहाँ पे, आर्मी जवान है, वो इनको कितना सतर्क रहना पड़ता है। अगर थोड़ा सा भी सतर्कता हटी तो बहुत कुछ हो सकता है। तो ये बहुत ज़्यादा सतर्क रहते हैं, वॉचफुल रहते हैं। सरकमस्पेक्ट है, alert, cautious, Argus eyed. Argus eyed यहाँ पे कीन साइटेड को बोलते हैं। जैसे पक्षी है, बाज है, इनकी जो दूर की नज़र होती है बहुत तेज़ होती है, ये दूर तक बहुत क्विक देख सकते हैं। तो इनकी ये है आर्गस आइड, ये यहाँ से निकला हुआ है, ठीक है। इसके और क्या क्या है, केयरफुल हो गया, on the lookout, wide awake, और क्या हो रहा है, ऑन द अलर्ट, वेकफुल को बोलते हैं। एक और है बहुत अच्छा है, ऑन योर गार्ड, मतलब सतर्क रहना, ऑन योर गार्ड। और क्या है, हम्म, ठीक है, बस इतना ही है, काफ़ी है। इसका एग्जाम्पल है staff have been instruct instructed to be extra vigilant. जो स्टाफ है उसको इंस्ट्रक्ट किया गया कि एक्स्ट्रा सतर्क रहें, एक्स्ट्रा विजिलेंट रहें, ठीक है। अगला वर्ड है ट्रांसेंडेड। ये एक वर्ब है, इसका मतलब होता है ऊंचा उठना, अतिक्रमण करना। जैसे इमेज में दिख रहा है, जब हम योगा करते हैं तो हम लोग जो है अपनी लिमिट से पार हो जाते हैं, बियॉन्ड चले जाते हैं, तो ये हो गया transcended. Exceed, surpass, go beyond, rise above, ये सब इसके सिनोनिम्स हो गए। A film that transcends all all her previous efforts. जो फिल्म है उसने अपने पहले के जितने भी पहले के प्रयास थे उन सबसे पार हो गए, उन सबसे आगे निकल गया, ठीक है। इसके और सिनोनिम्स सुन लो, जैसे क्या है, लीव बिहाइंड हो गया, ये तो लिखा नहीं लिखा था मैंने, leave behind, outstrip, outstrip हो गया, आउट डू हो गया, आउट साइन हो गया। आउट साइन मतलब से अधिक चमत चमत्कार होना, चमकदार होना या श्रेष्ठ होना। और क्या है, ओवर स्टेप हो गया, गो एबव हो गया। तो ये सब भी आपको ध्यान रखना है। अगला वर्ड है सैलेंट। सैलेंट भी होता है प्रमुख, मुख्य को बोलते हैं सैलेंट। जैसे salient feature, salient feature of this car, ठीक है, इस तरीके से हम इसको सैलेंट को यूज करते हैं। आउटस्टैंडिंग, प्रोमिनेंट, मार्क्ड, स्ट्राइकिंग, ये सब इसके क्या हो जाएंगे, सिनोनिम हो जाएंगे। एक और है conspicuous, C O N S P I C U O U S, conspicuous. इसका मतलब होता है विशिष्ट या सुस्पष्ट, सहज दृश्य को बोलते हैं, जो आरा जो आसानी से दिख जाए, ठीक है, नोटिसेबल।
और क्या हो गया, बस इतना ही है। इसका एग्जाम्पल है the salient points of the argument, जो आर्ग्यूमेंट थे उसके जो मुख्य पॉइंट्स थे, ठीक है। अगला वर्ड है आर्डुअस। आर्डुअस मीन्स होता है कठिन, डिफिकल्ट, टफ, टायरिंग, पेनफुल को बोलते हैं आर्डुअस, कठिन कार्य, दुष्कर हो जो। इसके सिनोनिम है लेबोरियस, टॉयलसम, थका देने वाला, बैक ब्रेकिंग, कमर तोड़ देने वाला, ठीक है। और क्या क्या है इसके, एग्जॉस्टिंग हो गया, रिगरस हो गया, ट्रबलसम, और एक और है बहुत अच्छा वर्ड है, क्या है, gruelling, G R U E L I N G, थका देने वाला, ग्रोलिंग। एक और है strenuous, S T R E N U O U S, onerous हो गया, लेबोरियस हो गया, और क्या है बर्डनसम, फटीग, बस इतनी ही है। हाँ, इसके एग्जाम्पल देखते हैं इसका। A long arduous and exhausting war, एक लंबी, दुष्कर, कठिन और थका देने वाली, थका देने वाला युद्ध, ठीक है। अगला वर्ड है कन्विक्शन। कन्विक्शन मीन्स होता है दोष सिद्धि या धारणा को बोलते हैं। एश्योरेंस, सर्टेनिटी, सर्टिट्यूड, कॉन्फिडेंस, ये सब इसके सिनोनिम हो जाएंगे। Belief, opinion, principle, faith, tenet, notion, tenet notion धारणा को बोलते हैं, ठीक है। और क्या था, creed, C R double E D, creed, सिद्धांत या संप्रदाय को बोलते हैं क्रीड, ठीक है। इसके, इसका एग्जाम्पल है she spoke with real conviction on the matter, उसने इस मैटर पर वास्तविक दृढ़ता के साथ बोला, ठीक है। तो इसमें कन्विक्शन का मतलब क्या हो गया, डिटर्मिनेशन। और जो दोष सिद्धि है, जैसे he was convicted of theft, उसे चोरी के लिए दोषी ठहराया गया। या आप बना सकते हो it's my conviction from today I will I will study till late night, ठीक है, इस तरीके से बना सकते हो। अगला वर्ड है बोच्ड। बोच्ड एक वर्ब है जिसका मतलब होता है काम बिगाड़ना। जैसे कि होते हैं ना नए एम्प्लॉयमेंट, वो जब ऑफिस जाते हैं तो काम जानते नहीं है तो वो काम को बिगाड़ देते हैं, तो इस तरीके को बोलते हैं बोच्ड। टू परफॉर्म पुअरली और रुइन थ्रू क्लमसीनेस और इनएप्टनेस, अपनी योग्य अयोग्यता के कारण, तो इसे बोलते हैं बोच्ड। जैसे कि इमेज में दिख रहा है, अगर आपको नहीं दिख रहा तो मैं बताता हूँ क्या हो रहा है वहाँ पे। ये गेम अगर आपने खेला है तो इसमें क्या होता है, अलग अलग पार्ट होते हैं चेहरे के, वो हमें अरेंज करना होता है, लेकिन यहाँ पे अरेंज बिल्कुल गलत कर रखा है, ये बिल्कुल मिसमैनेज है। इसकी आंखें दूसरी है, और फिर आंखें एक आंख दूसरी है, होंठ भी बिल्कुल मैच नहीं है, वो दूसरी तरफ दिख रहे हैं, ठीक है। तो ये क्या हो गया, मिसमैनेज कर दिया, इसे बंगल कर दिया, मैस कर दिया, मार कर दिया, ये हो गया इसके सिनोनिम।
इसका एग्जाम्पल देखते हैं। It's a silly idea and he has botched it. ये एक पागलपन आइडिया था, बेवकूफ़ाना आइडिया था, एंड ही बॉच्ड इट, और उसने क्या कर दिया, बिगाड़ दिया, काम बिगाड़ दिया उसने, गड़बड़ कर दिया। देखो जब इस तरीके से काम बिगड़ता है या मिसमैनेज होता है तो इसके और भी बहुत सारे स्लैंग वर्ड हैं जो अक्सर क्या ना मूवी में आपने सुना होगा। कोक अप एक स्लैंग वर्ड है, एक और है बॉल्स अप, ये एक्चुअली एक टैबू है लेकिन मूवीज़ में तो ज़्यादा यूज होता है बॉल्स अप। एक और होता है fuck up, what have you done, fuck up, तुमने ये क्या किया, पूरा गड़बड़ कर दिया। तो ये फक अप ही भी इसका एक स्लैंग वर्ड है। You can not use this word formally but you should know this word, okay. कुछ और भी हैं जैसे gum up, goof up, screw up, इन सब का मतलब होता है गड़बड़ होना। अगला वर्ड है अम्ब्रेज। अम्ब्रेज में होता है रोस, एंगर। इसको यूज कैसे करेंगे, जैसे पिक्चर में दिख रहा है, he took umbrage at her remarks या she took umbrage at his remarks. उसने जो है अपनी नाराज़गी जताई उसके टिप्पणी पर, उसकी टिप्पणी पर उसने अपनी नाराज़गी जताई। तो इसके सिनोनिम्स हो गए एनोइंस, फ्यूरी, डजियन, ये सब इसके सिनोनिम हो गए, सिनोनिम्स हो गए। और भी हैं जैसे हफ हो गया, मिफ हो गया। मिफ क्या होता है, झड़प को बोलते हैं मिफ। ऑफेंस हो गया। एक और होता है क्या, pique, P I Q U E, pique, resentment. एक और है इडियम्स है, इडियम है वो ruffled feather. Ruffled feather means क्या होता है, एंगर। अगला वर्ड है ऑर्डील। ऑर्डील मीन्स होता है अग्नि परीक्षा या डिफिकल्टी को बोलते हैं, आजमाइश को बोलते हैं। अ डिफिकल्ट और पेनफुल एक्सपीरियंस, स्पेशली जो करेक्टर और इंड्योरेंस को टेस्ट करता है, उसे कहते हैं ऑर्डील, अग्नि परीक्षा। जैसे कि आपका है एग्जाम निकालना, क्या है आपका एक ऑर्डील है, अग्नि परीक्षा आपको निकालना ही होगा आपको, तो ये क्या है, ऑर्डील है, आपकी एक कठिन परीक्षा है। You have to show your mettle, तुम्हें अपनी शक्ति दिखानी होगी। तो डिफ़िकल्टी, ट्रॉमा, डिस्ट्रेस, ये सब इसके सिनोनिम हो जाएंगे। जितने भी डिफ़िकल्ट वाले होंगे ना या डिस्ट्रेस वाले, ट्रॉमा वाले, ये सब इसके सिनोनिम होंगे। जैसे हार्डशिप हो गया, लेबर हो गया, सफरिंग हो गया, बर्डन हो गया, और क्या था, माइजरी, अगोनी, टॉयल, अफ्लिक्शन, ये सब क्या है, इसके सिनोनिम हो जाएंगे जितने भी ये डिफ़िकल्टी वाले हैं या ट्रोमा वाले हैं। इसका एग्जाम्पल देखते हैं, how much longer is this whole ordeal gonna last. कितना लंबा ये पूरा जो टेस्ट है, अग्नि परीक्षा है, ये जाने वाली है। आज की पहली फ्रेजल वर्ब है look through. Look through means होता है किसी भी चीज़ को पढ़कर जल्दी जल्दी आगे निकलना। जैसे कि मैं मॉर्निंग में The Hindu को पढ़ता हूँ, मुझे जल्दी जल्दी वो एकदम से पढ़ना होता है। I look through the all the pages of the Hindu newspaper. एक और एग्जाम्पल है इसका लिखा हुआ, we looked through all the books. मैंने जल्दी से सारी किताबों को रीड किया। अगली फ्रेज है अ क्लेरियन कॉल। एक क्लेरियन कॉल मीन्स होता है किसी से स्ट्रॉन्ग रिक्वेस्ट करना फॉर समथिंग। जैसे मैं आपसे क्लेरियन कॉल कर रहा हूँ, I issued a clarion call, please like and subscribe the channel. Example है इसका, he issued a clarion call to young people to join the party. उसने यंग पीपल से रिक्वेस्ट की कि पार्टी को ज्वाइन करो। अगली फ्रेज है ब्रिंग गुड टाइडिंग्स। इसका मतलब होता है अच्छी न्यूज़ लाना, share some good news. Example है इसका, I would hope that the spring will bring us glad tidings. मुझे उम्मीद है कि जो बसंत ऋतु है वो एक अच्छी न्यूज़ लेके आएगी। अगली फ्रेज है ईडियम्स है take the winds out of the sails. इसका मतलब होता है रिड्यूस कॉन्फिडेंस और एनर्जी। जैसे कि ये ईडियम है, इस ईडियम से पता लग रहा है कि जो जो नाव है उससे हम हवा हवा निकाल रहे हैं। बड़ी बड़ी नाव होती है ना, कुछ नाव होती है जो हवा से चलती हैं, तो उसका जो अगर हम वहाँ से हवा निकाल देंगे तो उसकी एनर्जी क्या हो जाएगी, रिड्यूस हो जाएगी, वो उतनी स्पीड में नहीं चल पाएगा। एग्जाम्पल है इसका, the team's star player was injured and it really took the wind out of their sails. जो टीम का स्टार प्लेयर है वो इंजर्ड हो गया है, हो गया था और जिसने क्या कर दिया, उनके कॉन्फिडेंस को रिड्यूस कर दिया। तो गाइज आज के लिए बस इतना ही। Thank you very much. Please like and subscribe the channel.